जय माता दी दोस्तों, TAPOBHOOMI Classes पर मैं अवधेश भदौरिया आप सभी का स्वागत करता हूं। MP Police Constable Exam की 6 फरवरी की पहली शिफ्ट का एग्जाम एनालिसिस लेकर दोस्तों मैं आ गया हूं। जीके और SCIENCE में कुल मिलाकर डेली 35 प्रश्न पूछे जाते हैं, उनमें से 34 प्रश्न आज हमें मिल चुके हैं। तो ध्यान से इस वीडियो को देखना और समझिएगा कि प्रश्न आपके कहाँ से आ रहे हैं और आपको कहाँ से पढ़ाई करनी चाहिए, ये मैं आपको अंत में बताऊँगा। तो चलिए हम यहाँ पर सबसे पहले धन्यवाद देना चाहते हैं उन सभी लोगों का जिन्होंने ये प्रश्न हमें भेजे। गौरव जी बैतूल से, अन्नपूर्णा जी इंदौर से, नितिन जी प्रयागराज से, विश्वरा विश्व प्रताप जी नीमच से, नीलेश जी सिवनी से, आशीष जी उज्जैन से, आशीष जी बालाघाट से, रोहित जी इंदौर से, गोविंद जी जिनके 88 मार्क्स आए आज, नितिशा गौर जी जो कि होशंगाबाद से। आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए शुरू करते हैं। आज भी हम आपको उत्तर नहीं बताएंगे, हम सजेस्ट करेंगे कि उत्तर आप लोग गूगल पे सर्च करिएगा। तो गूगल पे आप जो सर्च करोगे वहाँ से जो आपको संबंधित जानकारी मिलेगी वो आगे के एग्जाम्स में पूछी जा रही है। ठीक है, पहला प्रश्न है एशियाई खेल की मेजबानी 2022 में कौन करेगा। तो एशियाई खेल को लेकर इतने प्रश्न पूछे जा चुके हैं, कुछ पूछो नहीं। अगर आपने वो उन प्रश्नों के बारे में कभी भी गूगल सर्च किया होगा तो ये चीज़ आपको पता चल जाती। अगला प्रश्न था आगा खां कप व रंगास्वामी कप किस खेल से संबंधित है। तो दोस्तों अभी कुछ दिन पहले ही एक प्रश्न आया था जो जस्ट इसका जस्ट उलट क्वेश्चन था, उस क्वेश्चन को आप सर्च करते तो यहाँ वहाँ से आपको ये भी मिल जाता। अगला प्रश्न है लावड़ी नृत्य किस राज्य से संबंधित है। बहुत ही सिंपल प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा। और जो आपके पाठशाला अकेडमी वाले सर ने नृत्य वाला वीडियो बनाया है उसको देख लीजिएगा, उसमें ये प्रश्न आपको मिल जाएगा। कल भी नृत्य के सेकंड शिफ्ट में दो कठिन कठिन प्रश्न आए थे, ठीक है, कि एक नृत्यांगना का नाम दिया था, ये किससे संबंधित है, कथक नृत्य को किसने बहुत ऊंचाइयों पर पहुंचाया, तो वो दोनों भी उनके नोट से थे। मतलब जो चैप्टर उन्होंने पढ़ा दिए हैं उनके नोट से एक भी क्वेश्चन बाहर अभी तक नहीं गया है। चौथा प्रश्न है रूप सिंह स्टेडियम में पहला अंतर्राष्ट्रीय मैच किन टीमों के बीच में खेला गया। तो ये पहले ही दिन आपका आया था प्रश्न कि 1988 में इंडिया वर्सेस वेस्ट इंडीज़ के बीच कहाँ पर मैच खेला गया था, तो वो रूप सिंह स्टेडियम में खेला गया था, ठीक है, और वही आपका रूप सिंह स्टेडियम का पहला इंटरनेशनल मैच था। अगला प्रश्न है हमारा 2011 की जनगणना के अनुसार। अब देखो पता है कुछ बच्चों ने और भी अच्छे से तैयारी कर ली कि उनने एमपी के सारे स्टेडियम लिख लिए और सब सब लिख लिए कि इसमें कितने मैच हुए इंटरनेशनल, इसमें कितने हुए, इसमें कितने हुए, पहला कब हुआ, ये सारी चीज़ें बच्चों ने नोट्स बना लिए, तो उनको फ़ायदा हो जाएगा। अगला प्रश्न है वर्ष 2011 की जनगणना जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश का सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है क्योंकि लगातार डेली एक या दो प्रश्न आपके जनसंख्या को लेकर पूछे जा रहे हैं, तो ये आपसे बनना चाहिए। आरजीपीवी कहाँ है? आरजीपीवी आपकी राजीव गांधी प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय, ये आपका भोपाल में है। और अगर आरजीपीवी पूछ लिया गया है तो अब देखो इसके पहले डीएवीवी भी पूछा जा चुका है, ठीक है, तो आरडीबीबी भी पूछा जा सकता है। और भी जो महत्वपूर्ण यूनिवर्सिटी हैं 10-12 हैं, उनको याद कर लो कौन सी कहाँ पे है, ठीक है, कब खुली ये भी याद कर लेना, क्योंकि हमारे यहाँ काफ़ी ऐतिहासिक यूनिवर्सिटी भी हैं जो इस मामले में इन जिन पर प्रश्न बन सकता है। अगला प्रश्न, वन्य जीव अधिनियम कब लागू किया गया? ठीक है, अगला था बंगाल विभाजन की तिथि, बंगाल का शोक दिवस भी जिसको बोलते हैं वह तिथि क्या थी कि जब बंगाल, अब देखो बंगाल विभाजन को लेकर कईयों बार, तीन चार बार प्रश्न पूछा जा चुका है इसी पेपर में, तो अगर आप बंगाल विभाजन को थोड़ा सा भी पढ़ लेते तो ये डेट आपको पता रहती। डेट याद क्यों करनी है? क्योंकि इसी दिन को बंगाल का शोक दिवस मनाया बोला जाता था। नींबू में कौन सा अम्ल पाया जाता है? भारत का कुल जीडीपी, भारत की कुल जीडीपी कितनी है ट्रिलियन डॉलर में आपको बताना है। सर्च कीजिएगा, थोड़ी चीज़ें और मालूम चलेंगी। और कोई एक मुद्रा पूछी गई थी, अब वो मुद्रा पता नहीं कोई एक पूछी गई थी, ये कहाँ की मुद्रा है, तो अगर आप लोगों का एग्जाम था तो बताइएगा कि कहाँ की मुद्रा पूछी गई थी। बारहवां प्रश्न था आपका मध्य प्रदेश का 2020-21 का वार्षिक व्यय बजट, तो आपने एमपी का बजट अगर देख लिया, एमपी का बजट आपने पढ़ लिया तो वहाँ से डेली एक प्रश्न आ ही रहा है। एमपी की जीडीपी में प्रतिशत वृद्धि, ये भी वहीं से आपका आ जाएगा। अगला प्रश्न है मध्य प्रदेश स्वास्थ्य आयोग का गठन कब हुआ? डेली एक आयोग पूछा जा रहा है, ठीक है, उसके सचिव पूछ दिए, कभी अध्यक्ष पूछ दिए, कभी गठन कब हुआ ये पूछ दिया। बाबर ने किस किले को उत्तर भारत की रानी कहा था? देखिए बाबर की, हुमायूं की, इन सब की लड़ाइयाँ बेहद महत्वपूर्ण हैं, इनसे लगातार प्रश्न आ भी रहे हैं क्योंकि यहाँ से मुगल साम्राज्य की नींव रखी गई थी, तो इन लोगों के बारे में इतना आप पढ़ोगे तो ये सारी चीज़ें पता चल जाएंगी। अगला है मानव की हृदय गति प्रति मिनट में बतानी थी। मृदा ऊपर ऊपर अपरदन को रोकने के उपाय, वहां पर चार ऑप्शन दिए थे, उनमें से चुनना था। मृदा को कठोर रखने में सहायक परत कौन सी है? ठीक है, ये थोड़ा अलग टाइप का प्रश्न था। सूर्य मंदिर किस वंश के शासक ने बनवाया, और वहां पर वंशों के ऑप्शन दिए थे। अब देखो सूर्य मंदिर जिस वंश के शासक ने बनवाया उस वंश के बारे में थोड़ा पढ़ लेना, हो सकता है उस वंश के चार पांच क्वेश्चन अगले पेपरों में आपको मिल जाए। ठीक है, इत्रदार महल कहाँ है, तो इस महल के बारे में पढ़िएगा, किसने बनवाया, कहाँ पर है, कौन से शासक थे, ठीक है, उनसे रिलेटेड भी प्रश्न आपका बन सकता है। शुष्क बर्फ किससे बनती है? वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कब पारित हुआ? अगला, माचिस की तीली में कौन सा पदार्थ होता है, ये रिपीट हुआ है प्रश्न। मालवा क्षेत्र का प्रथम स्वास्थ्य, और फिर कुछ लिखा था, पता नहीं क्या था, ये एग्जैक्ट नहीं मिल पाया। ठीक है, अगला पच्चीसवां प्रश्न, पाय पायरोथायराइड किसकी कमी से होता है? अगला प्रश्न, बंगाल में उच्च न्यायालय कब बना? बंगाल या फिर कलकत्ता बोल देते, कलकत्ता में बता था। एक आया था वन योटा बराबर कितना होता है? वैश्य टेकरी मध्य प्रदेश के किस जिले में? बहुत ही महत्वपूर्ण है वैश्य टेकरी, इसके बारे में डिटेल जरूर पढ़ लीजिएगा। मौलाना कलाम से संबंधित एक प्रश्न था, मौलाना अब्दुल कलाम जो हमारे प्रथम शिक्षा मंत्री थे, शायद उनसे रिलेटेड प्रश्न आया था। अगला था क्लोरीन निम्नलिखित में से किसमें पाया जाता है? ऑप्शन होंगे विरंजक चूड़ वगैरह ऐसे, तो जिसमें पाया जाता है वो लगा देंगे। निम्न में से कौन सी दो भ्रूण वाली झिल्ली, किसमें दो भ्रूण वाली झिल्ली पाई जाती है? और ऐसा था कोई त्यौहार दिया था, शायद ये पूछा था ये कहाँ का है, तो उसका आंसर त्रिपुरा था, या फिर ऐसा दिया था निम्न में से कौन सा त्यौहार त्रिपुरा का है। तो त्यौहार और नृत्य ये सारे हमको देखने ही हैं। मध्य प्रदेश को में के किस जिले में अठारह सौ छियानवे में राजनीतिक केंद्र था? तो ये तो थोड़ा मध्य प्रदेश का इतिहास का एक अच्छा प्रश्न हो गया। अगला था या तो बैंकों का राष्ट्रीयकरण पूछा था या वनों का राष्ट्रीयकरण पूछा था कि किस वर्ष हुआ था।
तो ये चौंतीस प्रश्न थे। अगर वो जो एक प्रश्न हमें नहीं मिल पाया वो आप बताइएगा, और अगर इन प्रश्नों में कोई गलत है तो उसको भी बताइएगा। अब यहाँ पर मैं आपको देखो वीडियो में दिखा दूँ, पाठशाला अकेडमी वाले सर के नोट्स आपके बेहतरीन नोट्स हैं, या उनके वीडियो भी इतने बेहतरीन हैं कि उन्होंने जो बता दिया उनमें से कुछ भी बाहर नहीं गया। उन्होंने जितने टॉपिक अभी तक पढ़ाए हैं वो सारे टॉपिक में से आपकी जीएस आ रही है, तो आप बिल्कुल जीएस के लिए चिंता मत कीजिए, उनके नोट्स आप कवर कीजिए। नीचे डिस्क्रिप्शन में उनके चैनल की लिंक दी है, जाकर चेक कीजिए, और हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको उनकी क्लासेस की लिंक और उनकी पीडीएफ भी मिलती रहेंगी। धन्यवाद, जय माता दी।